हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. एक बार फिर से स्वागत है आप तमाम लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल के अंदर। आइए बात करेंगे एक अहम मुद्दे के बारे में और एक अच्छा समीकरण और कैलकुलेशन के बारे में। बिहार के अंदर विधानसभा चुनाव के अंदर जो है AIMIM की पार्टी ने कुछ अच्छी पार्टियों के साथ गठबंधन किया है और काफ़ी सोच समझ कर गठबंधन किया है और उसका फ़ायदा ना सिर्फ बिहार में मिलेगा बल्कि यूपी में भी मिलेगा। और जब से इन पार्टियों ने गठबंधन किया है, स्पेशली जब से AIMIM की पार्टी इनके साथ शामिल हुई है, तो कुशवाहा पार्टी को और भी ज़्यादा मज़ीद पुख्तगी जो है बिहार के अंदर देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ यूपी के अंदर भी इनका बहुत दोबारा और दुगना फ़ायदा होने वाला है। यही वजह है, यही कारण है कि महागठबंधन से जितनी पार्टियाँ नहीं डर रही है, स्पेशली एनडीए की पार्टी, और वो जो है इस गठबंधन से डर रही है। डरने का रीज़न क्या है, क्या कहता है कैलकुलेशन, एक नज़र दौड़ाते हैं और इससे पता चल जाएगा आपको कि बिहार के अंदर जो है अगर AIMIM गठबंधन वाली सरकार बनती है या बनेगी तो किसी को हैरानी बिल्कुल भी नहीं होगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर महागठबंधन कोई सा स्ट्रांग है अभी बिहार के अंदर तो महागठबंधन से ज़्यादा ये वाला जो गठबंधन है, AIMIM वाली पार्टी का जो गठबंधन है वो सबसे ज़्यादा मजबूत दिख रही है। तो आइए एक कैलकुलेशन पर ध्यान देते हैं और उसके बाद बातें करेंगे। बिहार के अंदर 17% मुस्लिम वोटर्स है। सीमांचल के बहुत सारे एरिया, बहुत सारे इलाके, सीमांचल के बाहर कुछ इलाका जो है वो जो है मुसलमानों की जो है बड़ी तादाद है। और यही वजह है कि कम से कम 47 के आसपास ऐसे विधानसभा है जहां पर मुसलमानों का हुकूमत चलता है और मुसलमान चाहे तो वो जिसे भी हरा सकता है और जिसे भी जिता सके, तो ये उनके ही हाथों में है। इनके अलावा दलितों की अगर बात की जाए तो 16% जो है दलित वोटर्स है और इनका भी बोलबाला खूब रहता है, ये भी जिसे चाहते हैं बहुत सारे ऐसे विधानसभा है उन्हें जिताते हैं। लेकिन बात करते हैं कुशवाहा की, कुशवाहा की भी अच्छी खासी तादाद है और कुछ जगहों पर तो 25% से भी ज़्यादा जो है वो कुशवाहा की तादाद है। यही रीज़न है कि बहुत सारे लोग जो है इस फिक्र में है, इस लगन में है किसी तरीके से कुशवाहा के समाज को, कुशवाहा वाली पार्टी को जो है वो रोका जाए, क्योंकि कुशवाहा वाली जो पार्टी है वो दलित और मुसलमानों के कैलकुले आबाद गठबंधन के बाद जो बहुत ही ज़्यादा जो है वो मजबूत हो गई है और एक बड़ी तादाद में कुशवाहा समाज के लोग जो है वो एनडीए को मुखालफत कर रहे हैं। उसका कई सारे रीज़न है। यही वजह है कि भाजपा और कुशवाहा विरोधियों को डर है कि यदि बिहार में ओवैसी की पार्टी की अगुवाई में यदि आरएलएसपी सफल हो जाती है तो आने वाले जो यूपी चुनाव है उसके अंदर ओवैसी अपने दोबारा ताकत के साथ कुशवाहा, मौर्य, सैनी, शाक्य के साथ गठबंधन कर सकते हैं, जो कि इन्होंने कहा भी है कि हम अगर ये सफल होता है तो यूपी के अंदर भी हमारा गठबंधन बनेगा और होगा और साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। यूपी में कुशवाहा बिरादरी 16% है और दलित 21% है और मुसलमानों की ह्यूज तादाद है, बड़ी आबादी है स्पेशली बहुत सारे एरिया के अंदर, जहां पर फिर से राजनीतिक समीकरण बदल जाएंगे और यूपी में बड़ा राजनीतिक उलटफेर हो सकता है। यही वजह है कि लोग नहीं चाहते हैं कि कुशवाहा समाज को यूपी में कोई राजनीतिक बढ़त मिले। यही कारण है कि सोशल मीडिया में कुशवाहा बरादरी और ओवैसी को जो है देशद्रोह ठहराया जा रहा है, लोग इनकी मुखालफत कर रहे हैं। और उसके कई सारे रीज़न उनमें से एक ये भी है कि एनडीए गवर्नमेंट इतनी नहीं डर रही है जितनी महागठबंधन से इतना उनको डर नहीं है, इतना खौफ नहीं है जितना डर और खौफ जो है ये वाला गठबंधन स्पेशली AIMIM वाली गठबंधन जो है उनको डरा रही है या उनको जो है धमकाया जा रहा है। यही वजह है कि आने वाले दिनों के अंदर अगर इनकी सरकार बनती है तो किसी को हैरानी बिल्कुल भी नहीं होगी और ये सरकार बन सकती है। अब देखो कैसे सरकार बन सकती है, इसके ऊपर एक नज़र दौड़ाते हैं। सरकार बनाने का क्या रीज़न है? AIMIM की पार्टी अच्छी खासी तादाद पर चुनाव लड़ेगी, लगभग दो दर्जन से ज़्यादा, और उनके उसको जो है बहुत सारे बड़ी कामयाबी जो है उनको मिलने के चांसेस भी है। 20 से 25 सीटें पर चुनाव लड़ने के चांसेस है। हालाँकि अभी तक अभी तक कोई घोषणा हुआ नहीं है, इस पर मैं भी खासा नाराज़ हूँ। घोषणा कर दिया जाना चाहिए, जितना पहले घोषणा होता है उतना ज़्यादा बेहतर और क्लियर होता है। लेकिन खैर ये पार्टी का अपना फैसला है, अपना ओपिनियन है, अपनी राय है कि वो जो भी करे सबको मानना ही पड़ता है या मानना ही पड़ेगा। लेकिन कुल मिलाकर यह है कि कम से कम जो है अट्ठारह से बीस बाईस सीटों पर जो जीत हासिल कर सकती है अगर ये दो दर्जन से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो। इसके अलावा आरएलएसपी सौ सीटों से ज़्यादा चुनाव लड़ेगी और इनको बहुत समर्थन है मुसलमानों के, खास करके जो ओवैसी को पसंद करते हैं उनको जो सीधा सीधा समर्थन दे रहे हैं आरएलएसपी को। और ये इसी और इसके अलावा मायावती को भी अच्छी खासा पकड़ है, पहले भी पाँच पाँच छः छः सीटों पर कई बार जीते हुए हैं, तो उनका भी इनको फ़ायदा और एडवांटेज मिलेगा। कुल मिलाकर कुशवाहा समाज, दलित और थोड़ा बहुत यादव, क्योंकि देवेंद्र यादव भी इस गठबंधन से जुड़े हुए हैं, और मुसलमानों की बड़ी टोली, बड़ी आबादी जो है इनके साथ है। अगर ये सारे मिलकर, ये गठबंधन मिलकर सौ सीटों पर भी कब्जा कर लेते हैं या सत्तर पे भी कर लेते हैं या पचास पे भी करते मान लेते हैं, कम से कम पचास सीटों पर कर लेते हैं, तो पचास सीटों पर भी अगर ये कब्जा करते हैं तो अब जो है राजनीतिक में एक अलग तरीके की चीज़ें हो जाएंगी। अगर ये पचास सीटें आ जाते हैं तो कम से कम दस बीस सीटें जो है वो पप्पू यादव के गठबंधन वाले भी ले आएंगे, वो भी अच्छी राजनीति कर रहे हैं, महागठबंधन के हिस्से में भी जाएगी और एनडीए भी हिस्से में भी कुछ कुछ सीटें जाएंगी और इनके अलावा एलजेपी की सीटें यानी चिराग पासवान के हिस्से में भी बहुत सारी सीटें जाएंगी। तो अब कुल मिलाकर अकेले कोई सरकार नहीं बना पाएगा, कोई भी गठबंधन अकेले सरकार नहीं बन पाएगा बिहार के अंदर, जिस तरीके से अभी साफ तौर से दिखाई दे रहा है, नजर आ रहा है। अब इसके लिए क्या है, गठबंधन गठबंधन आपस में फिर से जो है समर्थन देने की बातें होंगे। अब Pappu Yadav progressive democratic party है, वो तो कभी गठबंधन, वो तो कभी समर्थन देंगे नहीं एनडीए को खास करके, क्योंकि अगर उनको एनडीए को समर्थन देना होता तो वो उनके साथ जो है वो मिलकर चुनाव लड़ते, इसलिए वो कभी देंगे नहीं। इसके अलावा आरएलएसपी को कभी देने देंगे नहीं, क्योंकि ये जो गठबंधन है AIMIM वाली गठबंधन है, ये कभी नहीं हो, ऐसा होगा या सोचेंगे कि उनको सपोर्ट या समर्थन दिया जाए या उनके साथ मिलकर सरकार बनाया जाए। तो इसलिए ये जो गठबंधन है ये भी कभी बीजेपी को नहीं, एनडीए को समर्थन नहीं देगी, ना ही कभी पप्पू यादव की पार्टी देगी और ना ही महागठबंधन, क्योंकि महागठबंधन भले ही इनडायरेक्ट वे में जो भी इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाए जाए जाए, लेकिन कांग्रेस और आरजेडी कभी भी इनको समर्थन नहीं करेगी। तो कुल मिलाकर एलजेपी हो सकता है, एलजेपी हालांकि वो हमेशा विरोध जताया आ रहा है जदयू की पार्टी से, लेकिन हो सकता है कि एलजेपी उनको समर्थन दे। लेकिन कुल मिलाकर समर्थन होगा क्या? अगर बात होगी सीएम बनने की, बात होगी अगर सरकार बनाने की, तो ये जो है ये एक साथ मिल सकते हैं। पप्पू यादव कुशवाहा के साथ मिल सकते हैं, महागठबंधन भी इनके साथ जा सकते हैं, क्योंकि फिर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन कुल मिलाकर इनकी सरकार बनने के जो चांसेस है वो ज़्यादा बढ़ गया है। एक अगर इस हिसाब से, इस लिहाज से देखा जाए तो अगर वोटों का बंटवारा होता है, सीटों का बंटवारा होता है, तो फ़ायदा जो है यानी कि अगर कोई भी गठबंधन जो नहीं ला पाती है एक सौ बीस, एक सौ बीस एक सौ बाईस सीटों से ज़्यादा, तो फिर जो है ना कुल मिलाकर ये वाला गठबंधन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, खास करके ए एम वाली पार्टी वाली गठबंधन। अब ये देखना होगा कुछ नए आंकड़े निकल कर आ रहे हैं, बहुत मज़ेदार समीकरण तैयार हो रहे हैं, लेकिन मज़ा आने वाला है और अब बहुत कुछ हो सकता है। और हो ऐसा हो ऐसा भी ना हो आपको कि सरकार जो है इनकी बनती हुई नज़र आ रही है धीरे धीरे। कुल मिलाकर ये है और ऐसे हो सकती है, ये फ़ायदा बंद होगा और काफ़ी सोच सोच समझ कर इन्होंने ये डिक्लेयर किया है, इन्होंने ये साथ मिलकर चुनाव लड़ने का फैसला किया है। ये अच्छा डिसीज़न है, मुझे भी लगता है ये अच्छा डिसीज़न है। और यहाँ पर जो फ़ायदा होगा ही होगा, इनका जो सीधा सीधे फ़ायदा है वो यूपी के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो ये जो है इस तरीके से चीज़ें चलती है। सियासत में कोई भी परमानेंट एक दूसरे का साथी नहीं होता, सियासत में कभी भी परमानेंट एक दूसरे का दुश्मन भी नहीं होता, एक दूसरे का दोस्त भी नहीं होता। जिनको जिधर फ़ायदा नज़र आता है वो लोग उधर चले जाते हैं। हालांकि कुछ लोग हैं अपना उसूल के पाबंद है, तो अब ये देखना होगा किसकी सरकार बनती है, किसकी बिगड़ती है, किसकी नहीं बनती है। लेकिन ये बात तो फैक्ट है और बिल्कुल सही है कि एनडीए जो है महागठबंधन से इतना नहीं डर रही है जितना AIMIM वाली गठबंधन से डरने लगी है। ये बात क्लियर वे में नज़र आने लगा है। तो आप क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, लव you.